जो मेरी रक्षा करते हैं, पांच फड़ों का सर्प मेरा सेवक है, मेरी इच्छा के बिने इस नगर में पत्ता भी नहीं हिलता। कौन पुरंजनी मैं स्वच्छन्द विच्रन करती हूं। यूपती ने कहा, मेरे अपने माता-पिता है या मुझे याद नहीं है। यूपती ने पुरंजन का पुछा, पुरंजन ने कहा, हम दो दोस्त थे, एक अविज्यात और मैं पुरंजन और मेरे कुट्प मेरे मैं तुम्हारे साथ विवा करना चाहता हूं। पुरंजन ने अपने मित्र को भूलकर उस नो द्वारों के घर में रहने लग गया। और रह करके उसने कहा, एवं कर्मसु संसक्त कामात्मावज्यतो भुद्र मैशियद्य दिहेत तत्त देवान वर्तत। उसका चित्त तरह तरह के कर्मों में फसा हुआ था। काम परवश होने के कारण वह मूड रमडी के द्वारा ठगा गया। होता है। हम भी कई कई दफे ठगे जाते हैं। उसकी रानी जो काम कहती वो करने लग गया। वो किसका जो अविग्यात के साथ में था। वो उसके पत्नी के मुह में आ गया। इधर जरा रूप की कुरूपणी कन्या थी। उसे कोई अपनाना नहीं चाहता था। दुखी होकर चंडवेग राजा के पास पहुची। और उसने आकर के प्रजवारूमम भात्रतुवयाम अवेगनी भवें। उसने वहाँ पे चंडवेग राजा के चढ़ाई के बाद जहां तीन सो साथ गोरे गोरे गंदर तीन सो साथ काले काले गंदर्वियां थी। उस सब हट गए। एक उसका नाम प्रजवार। और पुर पुरणजन की दशा खराब हो गई। अब ये पुरणजन कौन अविज्यात कौन ये तो मैंने आपको भागवत से श्लोक सुना करके कहा। देखिए बुद्धी ही पुरणजनी है। ये जीवात्मा ही पुरणजन है। और अविज्यात ही भगवान है। ग्यारे इंद्रि सौसव पुत्र कौन से है जो हमारे रोज की सुबह से श्याम तक किती कामनाओं के जो उठते हैं वो सौसव पुत्र है। संकल्प अविकल्प अविकल्प ये सौपुत्र है। एक विचार आता नहीं कि दूसरा दबोशता है। इन ग्यारा इंद्रियों में जीव फस पुरन्यन, पुरन्यन मतलब हम जीव, हम फंस गय, इंद्रिय सुखो भुगो में फंस गया, और कलिदेव, कालदेव मृत्यू के पुत्री जरा के साथ विवा करने की इच्छा कोई नहीं करता, वो मृत्यू के पुत्री जरा मतलब बुडापा, जो हम सब को अभी छाया नही था, तब पुरन्यन के अंदर जो भुग, अभुग का सुख लूटता है, वो सुख कभी पुरा होता नहीं, प्रज्वर है अंतकाल का ज्वर, जो जरा रूप ने, 360 गंदर मतलब 360 दिन, 360 राते हैं, यह हम समय के भुग में रोज भोगे जा रही हैं, अंत में इस्त्री से अतिशेक आसकत रहने पे पुरन्यन का अंतकाल में इस्त्री का चिंतन करते हुए खतम हो गया, जिसका अंतकाल में चित्र होता है, उसको वहीं पे विधर रूप में, कन्या रूप में जन्म लेना पड़ा, इस्त्री का चिंतन करके पुरन्यन को इस्त्री बनना पड़ा, इसका तात्पर्य है कि यहां ने कोई इस्तरी है, ने कोई पुरूश है, ने कोई बच्चे है, ने कोई कई है, बोले यहां पे कोई भी नहीं अपना है, मैं नहीं, मेरा नहीं, यहतन किसी का है दिया, अब इग्यात ने वहां से किया, बाल्या वस्ता से, ब्रदा वस्ता से सत कर्म किया द्रविड देश में जहां पर उस भक्त पती के साथ विदा हुआ और ये कहा कि अब समझ में आ गया कि इस दुनिया में हमारा कोई नहीं है यह तन भी किसी का है दिया और यह सब कुछ जग भी किसी का है दिया हमने जबर दस्ती इस पर अधिकार कर लिया मैं नहीं मेरा नहीं ये तन किसी का है दिया मैं नहीं मेरा नहीं ये धन किसी का है दिया जो भी अपने पास है वे है धन किसी का है दिया जो भी अपने पास है वे है धन किसी का है दिया मैं नहीं मेरा नहीं ये धन किसी का है दिया मैं नहीं मेरा नहीं ये तन किसी का है दिया देने वाले ने दिया वह भी दिया किस शान से देने वाले ने दिया वह भी दिया किस शान से मेरा है ये है कहने वाला मेरा है ये है लेने वाला कहे उठा अभी मान से मेरा है ये है लेने वाला कहे गुठा अभी मान से मेरा है ये है कहने वाला मन किसी का है दिया मेरा है ये है कहने वाला मन किसी का है दिया मजने की बात है ये पजबे ये मन भी किसी का दिया हुआ है हमारा लाया हुआ नहीं हमने खरीदा नहीं है जो भी अपने पास है वे धन किसी का है दिया मैं नहीं मेरा नहीं ये धन किसी का है ये हमेशा याद रहना चाहिए जो मिला है वे है हमेशा पास रह सकता नहीं जो मिला है वे हमेशा पास रह सकता नहीं कब भी छुड़ जाए ये कोई राज कर सकता नही कब भी छुड़ जाए ये कोई राज कर सकता नहीं जिन्दगानी का खिला मदवन किसी का है दिया जिन्दगानी का खिला मदवन किसी का है दिया जो भी अपने पास है वे धन किसी का है दिया मैं नहीं मेरा नहीं तन किसी का है दिया जग की फेवा होजे अपनी प्रीति उनसे कीजिए विन्दगी का राज है ये जान कर जी लीजिए विन्दगी का राज जान लीजिए ना तन अपना है ना मन अपना है ना जग अपना है सादना की राज पर जह पालं किसी का है दिया जो भी अपने पास है वे धन किसी का है दिया जो भी अपने पास है वे तन किसी का है दिया मैं नहीं मेरा नहीं तन किसी का है दिया मैं नहीं मेरा नहीं तन किसी का है दिया इसहें पुरआंजन, पुरआंजनी का पूरा ग्ञान इस पद में आ गया था, इसलिए पदली है, कि न में हैं न मीडा है, यह सब जीव और परमात्मा का जो अविज्यात अपुरंजन का खेल है, यह हमारे सब के साथ है ना कोई पुरंजन दूसरा है ना कोई अविज्ञाद दूसरा है यह हम सब है और इन पुरंजनी के कारण से जब उनके ज्ञान हो गया तो उस मित्र के कौन आया वो अविज्ञाद वापिस उन्हें टटोलने आया किस रूप में? सद्गुरु के रूप में सद्गुरु के रूप में अविज्ञाद ने आकर इस जीव के जो माया का कारण भूल गया था उसे सद्गुरु ने आकर वपिस चितावनी दी और कहा यह किसके लिए जा रहे हो तो लौकिक सुक में इतना फसा हुआ है तो अपने आत्मस्वरूप का विचार नहीं करता तत्व मसी तु मेरा मित्र है, मेरा अंश है, मेरा स्वरूप है तु मेरी ओर दिख जब सद्गुरु के रूप में भगवान ने कहा तो पुरंजन फिर प्रभू के सन्मुक हुआ जीव और ब्रह्म का मिलन हुआ जीव कृतार्त हुआ तो कई बार पुरंजन इस्त्री बना, किस्ती बार पुत्र बना कित्ती बार राजा बना कब तक भटकता रहेगा तो अब चिंतन करते हैं मेरे सुरूफ में लीन हो जाए ऐसे एक दफ एक भगत थे अमर्दास जी किया थोड़ा सा अड़क हो गए अमर्दास जी के पास अमर्दास जी गए अपने मा के पास मा तेरे विवा की फोटू में मेरी फोटू नहीं है गोले बेटा तू कैसे तो मेरे विवा के बाद तू हुआ गोले नहीं नहीं बता मैं कहां था अच्छा मैं नहीं हूँ तो मैं कहां था देखे कितने भक्तों की बात अगर मैं यहां नहीं हूँ तो मैं कहीं तो हूँगा अरे पर मेरे पेट में तू पीछे से आया मैं कैसे बताऊ तू कहा था बोले नहीं नहीं मा कहीं तो था मेरे विभा के पश्चात तेरा जन्म हुआ तो मैं कैसे बताऊ तो मैं कहीं से तो आया होंगा मा तू गलत कहती है उस समय पर कहीं पर तो था ही मेरा मूल निवास कहा है वो बता मा मा मुझे बता मेरा मूल निवास कहा है मैं तेरे पास आया तो कहीं से तो आया अता जीव जगत में मूल निवास था नहीं जान पाता तो भटकता फिता है नारज जी ने प्राचीन बही राजा को पखान किया मुल निवास तो परमात्मा का घर है माने का बिटा, मुल निवास तो परमात्मा का घर है, वहीं से आते हैं और वहीं लोग चले जाते हैं, दस हजार वर्षों तक प्रचोत प्रचेताओं ने नारायन सरोवर के किनारे जब किया, तब जाकर उनके सामने नारायन प्रकट जब है न जब जब की एक बहुत पिशेष्टा बताते है बहुत लोग बहुत जब करते है लेकिन जब करते हुए यहां से जब होता है यहां से जब होता है मुझ से जब होता है जोर-जोर से जब होता है लेकिन जब से जब तक मन की शुद्धी नहीं होती वो जब अपना प्रभाव नहीं दिखा पाता है जब से मन की शुद्धी होनी चाहिए जब के बिना जीवन नहीं सुदरता लेकिन जब से मन की शुद्धी हो तो दास बोत में लिखा है रामदा स्वामी ने कि तेरा करोड जब करने जब पूर्वजानमों के पापों को भी जलाता है इस विशे में विद्यारण जी की जो मैंने कहा कि कितने जन्मों का अपना पाप है वो अगर नहीं जलता है तब तक भगवान के दर्शन नहीं होते हैं भगवान नारायन ने प्रचेताओं को दर्शन देकर आज्यादी की तुम विवाह करो ग्रिहस्तात्र में भक्ती में बादक नहीं है सादक है एक दो संताने होने के बाद संयम का पालन करो एक साथ तीन घंटे तक भगवत स्मरन में लगाने चाहिए प्रभु सेवा जगत सेवा है ग्रिहस्तों को प्रचेताओं की कथा द्वारा बोद दिया गया अगर ग्रिहस्त की कथा ले लोगी तो आगे नहीं पहुँच पाऊंगी ग्रिहेश्वाविश्दाम चापी पुनसाम कुशल करमनाम मदवारतायातयामानाम नबंदाय ग्रिहामदाः जो मनुष्भवध अप्रण बुद्धी से कर्म करता है बगवध बुद्धी अरपन से कर्म करने का तातपरिय है कि जो भी कार्य करो वो भगवान को सौंप दो मेरी कथा व्यारता में व्यतीत करता है ओ घर बंदन का कारण नहीं बनता अब कहें बई हम तो सब कुछ बगवान के बरोसे करते है आप यहाँ बगवान के बरोसे आए या खुद कता सुनने आए हाँ जी नहीं खुद कता सुनने आए मेरी स्वीट किदर है मेरा काम किदर है मैं कता सुनने आए बगवान के बरोसे कोई भयात अगर भगवान के बरोसे हम हर कार्य करने लगेंगे भगवान तक छण आपको अनुभव कराएंगे प्रभु कृपा पुर्ण होती है हां हां भगवान के बरोसे पहले से आते से तीन गंटे पहले मेरी सीट जैसे कोई सीट पे नाम लिखा हुआ हो दुखा का कारण मनुष्य का अपना स्वभाव है भगवान का बरोसा नहीं और स्वभाव को सुधारना वो कहते हैं ग्रियस्त धर्म में कहते हैं सबसे टेड़ा काम क्या है स्वभाव सुधारना हम लोग क्या करते हैं हम लोग सोचते हैं हम दो बिल्कुला ठीक एरते हैं, सामने घ्री ठीक नहीं करता हैं किसी से भी पूछ जटनते हैं जित्ते बएठ और झायें Lauren मैं तो पतिड़न काईगा मैं ठीक हूं, पत्नी ठीक नहीं पत्नी कहईगे मैं ठीक हूं, पत्नी ठीक नहीं नित्य सत्संकरे, जो मनुष्य भगवद अरपन बुद्धी से कर्म करता, जिसका समय मेरी कथा व्यारता में व्यतीत होता है, उसके ग्रिहस्त आस्रम होने के बावजूद भी वबंदन का कारण नहीं होता, हम लोग यह सोचते हैं, सभी को पुर्व के प्रारप्त करनुसार स मिलती हैं, लेकिन ग्रिहस्त में रहके कैसे रहना चाहिए, वो बताया कि ग्रिहस्त में रहके ऐसे रहना चाहिए, कि एक दूसरे को पती-पत्नी याद दिलाता रहे, कि आप भी भगवान के घर से आए, मैं भी पूर्व, अपनी जो पूर्व की कर्मान winter है, इसके वाज़ पत्नी कहलाने की वो ही अधिकारनी है, भोग पत्नी नहीं कहा गया, कोई और पत्नी नहीं काम पत्नी नहीं कहा गया, कहा गया धर्म पत्नी, मतलब वो सदा अपने पत्नी को धर्मात्मा बनाने के लिए धर्म की याद दिलाता रहे, धर्म की याद कैसे दिलाए, वोले बताता रहे कि आप मुझे में क्यों आसकती कर रहे हैं ये तो भगवान की और जाने के लिए ये मनुश्य शरीर मिला हुआ है राका और बाका अपने नाम सुना होगा राका और बाका नाम के पति-पत्नी एक दूसरे से एक दूसरे से बढ़कर वेराग्य एक दूसरे से एक दूसरे से पढ़कर भक्ती और एक दूसरे से एक दूसरे से बढ़कर धर्म की लाइन पे चलते थे राका आगे था बाका पीछे थी बाका पत्नी वो पती से आगे पती-पत्नी से आगे दोनों पती-पत्नी की मैंको तो ऐसे लगता है कि जीवान में आपे इतने भक्तों के चरित्र पढ़े बर रांका-बांका जैसे पति-पतिनी देखे चल रहा था P बंका के दृष्टी भंग न हो जाए तो उन्होंने क्या किया, वहां बैठे बैठे, वहां सी ली थोड़ी मत्टी, वह थोड़ी पीछे थी, उन्होंने थोड़ी सी मत्टी ले करके उसको ढखने लगे, उसकी दृष्टी न पढ़ जाए ऐसा करते-करते दhuL से जब ढखने लगा तो बांका नब तब तक आ गय है क्या कर रहे हैं आप क्या कर रहे हैं वखल लो कुछ नहीं? इसा बताया कि जैसी है अप्ल जैसे कुछ नहीं आरे पर धהुल को धूल से क्यों ढख रहे हैं प्लार ऐसे भी नारियां होती है, देखें, मैं रोज एक नारी की बात बताते ही लेगती हूँ, आगा ने कहा धूल से धूल को क्यों ढख रहे हो, बोले क्या, बोले और नहीं तो क्या, अभी तुम्हारी त्रिष्टी में सुवर्ण और धूल में अंतर मालुम पढ़ रहा है, यह सुवर्ण और धूल दोनों धूल है, मैं क्या करूंगी उस धूल को ले करके, बिन्न बिन्न वस्तुएं हैं, यह आपको दिखाई पढ़ रही है, पर पतिदेव, मुझे यह दोनों एक से दिखाई पढ़ रही है, धूल से धूल को ढखके क्या कर रहे है, ऐसी भावना Viking, तुमारे मन में रह कैसे घई, कि बांका के मन में सुवर्ण को हार को देख κάर कर त에 उसके मन बनल जाएगा? क्या वेरागी नहीं हमता है, क्या ऐसे पति पत्णी धरम पत्णी इसे कहते हैं, धरम पत्णी उसे कहते हैं, कि वेरागय की सीमा पार कर गयë, मुझे तो बांका कहता है मैं तुझे हाथ जोड़ता हूँ तू मुझसे बहुत आगे बढ़ गई अरे मुझे तो दो दिखाई पड़े लेकिन तरे को तो एक दिखाई पड़ा तेरे वेराग्य के बीचे मैं छोटा पड़ गया उनको जराबी नहीं लगा धर्म में देता रहे अपने किये वे पुण्यों के बल से इरादा ययाती शरी स्वर्ग में गए सभी प्रचेता फिर नाराण सरोवर के किनारी आ गए उन्होंने नाराण जी से कहा ग्रियस तास्मक के विलासी वातावरन में हमारे सारे ज्यान का लक्ष को हम भूल गए उनको ग्रियस्त बनाया ना प्रचेताओं को वापिस आखर के बूले कि हम तो भूल बाल गए यासे हम लोग बूलते है तो शिवजी और भगवान नाराण ने हमको उपदेश दिया था वो भी हम भूल गए तो भूले आप क्यों भूल गए भूले फिर से हमें उपदेश दिजिए भूले क्या भूले हम सारे ज्यगत में किसी को खुश करके देखे कोई खुश नहीं रहता किसी को खुश नहीं कर सकते हम ज्यगत को प्रसंद करना बड़ा कठिन है एक को राजी करो दूसरे को राजी कर तीसरा नाराज ये कहानी तो हम सब और तों को आती है क्या कहेंगे लोग सबसे बड़ा है रोग सबसे बड़ा रोग कौन सा है क्या कहेंगे लोग मैं भी ऐसे बैठते हूं कि क्या कहेंगे लोग गोडे को लेकर जा गए थे, कहानी आपको भी पता है, फिर भी रिपीट कर लेते हैं, गोडे को लेकर जा रहे थे पुत्र ने पिता से कहा, कि आप बढ़े हैं, आप गोडे पर बैठके चलिए, मैं पैदल चलता हूँ यह कहानी अपने शिवजी पारवती जी की गणगोर में आती है, यह पिता कितना निर्दय है, स्वेम गोडे पर सवार और बेटी को पैदल चला रहा है, यह सुनकर पिता अप सोचा बिटा, अब मैं चल गया, लोग अच्छा नहीं कह रहे, मैं उतर जाता हूँ, तु गोडे पर बैठ चा, उन्होंने उसको गोडे पर बैठा दिया, और चलने लगे, जोई पिता चलने लगा, और बैटा गोडे पर बैठ के चलने लगा, इतने में, उसे लोग आगे आए, देखो, इतो बुड़ो भाप है, बिनन तो पैदल चलाए रहा है, और बेटो आपको गोड लेकर चलने लगे, और दोनों अगल बगल खड़े हो गए, सबने का मूर मतीन की भ्रष्ट हो गई यह घोडा खाली चल रहा है, दोनों भी खाली चल रहा है, साथ में घोडा फिर भी पैदल चलने है, एक बैठा तो पादू का, दूसरा पादा तो पादा तो पादू का, फिर दोनों बैठ गए तो कहा बिचारे घोड़े की क्या रहेगी वो तो थोड़ी देन में चलाई जाएगा अब सब ने कहा कि बिल्कुल ठीक बात है ये दोनों पैदर चले तो जली कटी सुननी पड़ी जगत में हम कैसा व्यावार करें कैसा वरतान करें कि हम किसी तर जगत को राजी नहीं कर सकते तो सबसे एक हां गया कि जगत को राजी करने की चेष्टा मत करो हमारे प्रभु को राजी करने की चेष्टा करो जब प्रभु को राजी करने की चेष्टा होगी तो जगत अपने आप राजी हो जाएगा जीव मात्र के प्रति दया दया सर्व भूत संतुष्टा येनकेनवा सर्वेंद्रियों पशान्ता पाउन्ताертв्य जता अपैस पाका इए मांत्र के प्रतिदया जो कुछ भी बिले उससंदुष्टि सभी हिंद्रियों का सांह्म क्या बोली और उसके पहले दो जीव मातर के प्रतिदया जो कुछ मिले उससे संतुष्टी कल हमने हिरन्याक्ष में यही कहा था संग्रा वृत्ती लोव, हिरन्याक्ष और उसको मारने के लिए संतुष्टी, संतुष यह तीन बातों से मातमा शीक प्रसन्न हो जाते हैं और भग्वान उन पे ग्रपा करने लगते हैं ए पंचम सकंद की ओर हम प्रवेश कर रहें हरे क्रिश्णा हरे क्रिश्णा क्रिश्ण प्रेश्णा हरे क्रेश्ण के पीच में तो शब्द भगवान के नाम लेने चाहります Rama, Rama, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Rama, Rama Graham थे भी पूझा थी पूझे नहीं है अदिनक्रों कि आदे कका हुझा थे आदा बस equipe कर अदबी थिद्भी कने क्रेंश देसे प Stage ले कटने कonie हぁ आधकी नगектив जैसे शुक्रदेव जी कहें कि ये कथा साथ दिनन मुपती रेती है पुरु जन्मन में जिनका उपभोग किया हुआ है वो विशे की वासना आस तक चित में नहित होती है इसलिए अभी से हम आज से ही शुरू करते हैं कि किसी को उपभोग की द्रिष्टी से न देखें पर सदुपयोग की द्रिष्टी से देखें एक तो होपा उपभोग एक होता उपयोग और एक होता सदुपयोग जैसे हम समय का सदुपयोग करें समय का उपभोग तो हम करते ही है उपभोग कारते है हमारे मन की क्या हमारे मन आये जैसे हम समय बिताएं हम यह अच्छा लगे सुरुची रानी की तरह हम पिक्चर देखें गुमें फिरें जो मरजिया यह सो करें लेकिन उपयोग होता है जो उस समय का सार्थक हो लेकिन सदुपयोग होता है जो दुनिया के लिए और भगवान के लिए सार्थक हो तो हम सदुपयोग करें मनुश इस प्रकार अपने जगले जन्म की तैयारी करता है परांभंस रिशब देव जी ग्यानी है और रिशब जी का है रिशब देव जी को पुत्रों का मन को दिश्चस के पास कभी जाने नहीं नेते थे और उनका एक ही लक्ष था कि किन्तु साधन बिन्न बिन्न होते हैं सबका एक ही लक्ष होना चाहिए कहां पर प्रभु को प्राप्त करने के लिए लक्ष होना चाहिए सिया राम मैं समजग ज्यानी करों प्रणाम जोरी जुखपानी रिशब देव जी ज्यानी परमंस तो भरज जी आदर्श भागवत परमंस है भागवद सभी को स्थ्याग करके रिशब देव पागल जैसे होकर जग में ब्रहमन करते हैं लिश्रिभा अवतार ग्यान का आदर्श तापित करने के लिए हैं यह जो पंचम सकंद है न यह ऐसे भी भागवत में बहुत कठिन है मैं जब पढ़ी थी तो मेरे को बड़ा कठिन लगा था पंचद सद भागवत का अर्थाद भाष्य रूप का व्याख्या रूप है दृतिय सकंद में गुरू ने सादन दिया बाद में ग्यान दिया ग्यान वो जीवन में कैसे उतारा जाए यह तिती और चतुरत सकंद में हमको मिला और अब पंचम स्मन में ग्यान को किस रीती से स्थाई करें इसका वर्णन आएगा ग्यान को स्थिर करने की रीती बताई है मतलब स्थिती लीता बताई है परिक्षित राजा आरंब में प्रश्ण करते हैं कि मनु के पुत्र राजा प्रियवत की इच्छा नहीं थी फिर भी उन्होंने विवाह क्यों किया घर में ग्रिहस्त को विशमता करनी पड़ती है ग्रिहस्त में संभाव नहीं रहता देखे ममता, समता, नम्रता करें, विशमता कहा करें इसका ग्यान होना जरूरी एक बोलते हैं भई, महना बराबर को नहीं देखें नहीं, आप अंदर भाव सम रखें लेकिन ब्यवार अलग-अलग रखें क्या एक ही लड़की को एक लड़का गले लगाएगा एक भाई गले लगाएगा एक पिता गले लगाएगा तो क्या अलग-अलग भाव नहीं रहेंगे क्रिया एक सी है पर भाव अलग-अलग है तो विशमता क्रिया की है कि भाव की है बिल्कुल उसी प्रकार हम अंदर सब का प्रेम सम है लेकिन विहवार में विशम है, सबसे एक समान विवार नहीं किया जाता, एक माँ अपने बच्चे को जिसके की, अगर चीनी की विमारी है, तो उसके लिए लड़ू उसके हाथ से छीन लेगी, और दूसरा अगर तृश शरीर वाला है, तो उसको लड़ू दे देगी, तो क्य करना चाहिए क्योंकि इसके लिए यहां पर क्या ग्रियस्तास्रम में प्रति भाव तो सब के साथ करे सामान्य लेकिन अंदर से विवार से व्यवार अलग-अलग करी ग्रियस्तास्रम होने पर भक्ती कारे में कुछ न कुछ बाधा उपस्तित होती ही रहती है इसलिए राजा प्रेवेत की इछा हुई कि मैं एकांत में अराद्ना करूं। आगनी पुरु के संसकार से पुरु चित्ति समाती है, आगनी विग्र राजा पुरु चित्ति में फसे हुए थे, उनके घर में नावी हुए, नावी के घर रिशब देव वे। रिशब देव जी बार बार उपदेश देने के लिए हमने अभी रिशब देव जी की कथा करी और रिशब देव जी के आँख को शक्ति देता है मन यह भगवान के आठवे अवतार थे और जैन धर्म के यह तिर्थंकर है प्रथम, जैन धर्म के ये प्रथम तिर्थंकर है, रिशब देव जी ने इतनी तप्रस्चा की कि उनको अनेक सिद्धिया मिलने लगी, उनोंने उन सिद्धियों को तुक्रा दिया, क्योंकि सिद्धियों के आने के बाद, क्या हो जाती है, सिद्धियों के आने के बाद क्या ह हो जाती है रिशब देव जी के ने सिद्धी को ठुकरा दिया और एक मातर प्रभू की तरफ अपनी वृत्ती रखी रिशब देव जी के सबसे स्रेष्ट पुत्र थे भरत अब हम उस तरफ आ रहे हैं जो हम सब लोगों को पटाया भरत जी की कहानी उसके बाद उनके पुत्र और उनका क्या हुआ जड़ भरत तक कैसे पहुँचे इसी भरत के नाम से हमारा भारत पुष्ट का भरत कर नाम रखा गया उनके संग में सभी में भगवत भाव जगता था उनके संग में आने वाले के लिए सभी के अंदर ये हो जाता था कि ये भागवत धर्म के बड़े बड़े हैं भरत जी ने ये उपने जीवन में मर्यादा का उंलंगन ने किया महावैस् Victim करते कि अध्य कर्म करते थे पर कर्म के अचना नहीं करते थे भरत जी को एक दिन गवावस्था में वेराग्य हो गया, बहुत कथिन है, बहुत कथिन है, क्रियस्तास्त्रम में रहते हैं, वेराग्य होना, बहुत कथिन है मैं तो भरत जी का चरित्र पढ़ती हुझ तो मैं सोचती हुझ राजा हुझ सब चीज को वैभाउ के देखते हुए वह रागय होए तो कैसे हुझ प्रतिकूलता हो तो शायद वारागय हो जाइए अनुकूलता में वारागय हो ना अती कठी ने विद्धा वस्त्रा में जो वेराग याता है ना भाई मैं तो आजकाल क्यों करा सब क्यों छोड़ दियो भुआ पर छोड़ दियो बेटा पर छोड़ दियो मैं तो भाई आजकाल कुछ अरे थाका में शरीर में शक्ती हो तो करो मैं तो छोड़ दियो लेख्याथ कान शुड़ थे हम भचे लेगां मैं बाठाय के लिए उसका लिए पहले अपनी इज्यत बनाए रखने के लिए हम कहए देते हैं अमने तो जी तो छोड़ दिया ति वेराग ज़ इंग ल मान नी आया है अनुकूलता में वेराग्य आने के एक दो ही अपने को उधारन मिलते हैं अनुकूलता में बहुत जल्दी वेराग्य नहीं आता है अनुकूल होता है तो लगता है थोड़ा थोड़ा भाई गाड़ी में भी बैठ जाएं थोड़ा थोड़ा ये भी कर लें, फोड़ा थोड़ा वो भी कर लें मेरागे नहीं आता एक राजअ था बहुत IV बच्वन से बटि करता था यहिए उसकी इतनी प्रशंशा लुगाई है तो वो कहती है आपके बिना नही रह सकती बच्चे हैं तो वो कहते हैं आपके बिना नहीं रह सकते सब लोग एक दूसरे के इतने उस राजा के प्रेमी थे कि उस राजा को लगता था कि मैं चला जाओंगा मेरे बिना तो सारा घर संसार सुना हो जाएगा उसको लगता मैं क्या करूँ भगवान का भजन कैसे करूँ उसके गुरु बहुत अच्छे थे सद्गुरु एक दिन आये बोले राजा कहां फसे हुए बोले मैं क्या करूँ मैं भगवान का भजन करना चाहता हूँ पर बेटे हैं कि मुझे आफिस ले जाने से छोडते ही नहीं वो कहते हैं पिताजी आप ही चाहिए बच्चे हैं वो कहते हैं पिताजी आप ही चाहिए और पत्नी हैं वो कहते हैं आपके बिना तो मुझे दो मिनिट मन नहीं लगता है मैं कैसे भजन करूँ राजा, वोले, सब प्रेम करते हैं मुझसे, कोई मुझसे दुश्पनी नी करता, कहीं से प्रतिकुलता हो तो तो जाओं भचन करने के लिए, मुझे तो बहुत अनुकुलता है, सद्दगुरी का अच्छा, मुझे बड़ा प्रेम करते हैं, मुझे तो अब मुझे बताएं, दूसरे दिन उन्हें शिक्षा दी, सब प्रेम करते हैं, परिक्षा ले लो, क्या परिक्षा ले? गोले परिक्षा ये लो कि मैं एक पानी में कुछ बना के लाता हूँ वहां लेकर आउंगा उसके बाद तुम कह रहे हो ना कि सब बहुत प्रेम करते हैं आगे पराण गोलो कृष्ण करें Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare विवेक पुर्वक उभभोक करने के बाद विवेक जागरे तो वो ही वेरा गिला सकते है नहीं तो जवानी में और सब सुकों के बीच में वेरा गिनी आता उस राजा इसे का गया, उसके सद्गुरु ने कि मैं पानी मिला के लाऊंगा वो पानी मैं पीने के लिए तुमसे कहूंगा और तुमारे जित्ते भी परिवार के जना उनसे कहूंगा वो पानी मिला के लाया वो ये बिमार पढ़ने की तुम एक्टिंग करो वो बिमार पढ़ गया, राजा उ लेके आया, सद्गुरु वो ये दवाई लेने से तुम उपर पहुँच जाओगे वो ये दवाई जो लेगा, उसके बाद तुम ठीक हो जाओगे, अगर कोई और ले ले तो माता से कहा, माता, तुमारा जवान पुत्र है, तुम दवाई पीलो तुमारे बेटे को ठीक नि कर, नहीं, मेरा बेटे को ठीक हो, नहीं चाहिए गुरुजी आप किसी तरह इनको ठीक करिये, बुले गुरुजी ने कहा, नहीं, आप कोई दवाई पीएगा, तभी इसकी तब यह ठीक होगी, नहीं तो ठीक नहीं होगी, माता ने कहा, मैं कैसे पीओ, मेरे तो और दो पुत्तर हैं, मैं चली जाओंगी, तो कौन करेगा, पिता से कहा, पतनी से कहा, सब से कहा, सब ने वो दवाई पीने के लिए वना कर दिया, बुले सबको अपनी जान प्यारी होती है, इससे तो मृत्य हो जाएगी, कोई ने पानी पिया नहीं, तो राजा को कहा, तो गुरुजी ने कहा, लाओ मैं पी लेता हूं और राजा मुझे ऐसा लगता था कि मुझे सब प्रेम करते हैं, पर आज मेरे लिए कोई पानी पीने को तयार नहीं था, सद्गुरु ने कहा, यही बात मैं तुम से कहना चाहता था, कि देखो तुमें वेराग्य नहीं आ रहा है, बगवान के भजन करने के लिए वेराग्य क्या वश सकेगा, तो इतना सद्गुरु ने इतना उत्तर दिया, बचरता था, कि म अगर कोई नहीं चोड़ता है, तो ऐसा कोई निंदनी ये कार्ये का पेपर में समाचार दे दो, चोड़ देगे, ब़ोगे क्या, पेपर में दे दिया, यह इह दिखता धरमातमा है, लेके न हैं ले बाइवले छुलट्ट छुलट पेपर में निंदा के सारे समाचार चाप दिये। पत्नी है बाई ऐसे निंदा के jeste रहो rebel ship mental के पास मैं कैसे रहोiern सबने उनके पास जाना छोड़ दियां की कानों में उस सेट की उसकी निंदा ही चारों तरफ गई जोई उनकी निंदा सुनी सब ने उसको छोड़ दिया सेट को लेकर के राजा और सेट तोनों जन उस सद्गुरु के साथ भजन करने चले गए उले वैराग्य प्रतिकूलता वैराग्य की जननी है जोई प्रतिकूलता आपके जीव यह चार से चुटता नहीं राकिस से, भोजन से, द्रव्य से, वस्त्र से, इस्त्री से, गर से नहीं चुटता भई ठाकुर जीजे स्री कृष्णा, स्री राम प्रिष्णा नहीं भई देखो, मैं यह पढ़ रही हूँ लेकिन ऐसा आप मत सोचे, मैं कोई आप लोग की तरह संत मात्मा नहीं है, तो मैं अपना आनंद माटने के लिए छोटी सी भाशा में कूलती हूँ, संसार में नौका की बाती रहना चाहिए, नौका में पानी नहो, पानी में न पानी नौका में आने से, पानी नौका डूब जाती है, वैसे संसार हमारे बीतर आने से, हम भी वेराग्य नहीं आ सकेगा, भरजी का नित्य नियमता ग्री त्याग करके और अपने जंगल में चले गए, अकेले ही तब करने लगे, गंडगी का दूसरा नाम है शालिक ग्रा इस्तान करते, सूर्य नारायन की सेवा करने से बुद्धि उज्वल बनती है, इसले उनकी उपासना करते, सूर्य नारायन सभी को प्रकाश देते हैं, यहां सूर्य नारायन की थूड़ी सी बताईए, सूर्य नारायन सब को प्रकाश देते हैं, पर आज तक बिल नहीं तो देदो, कि आप प्रकाश देते हैं तो तीन, सूर्य देवायनमा, सूर्य देवायनमा, सूर्य देवायनमा, सूर्य देवायनमा, इतना तो कर सकते हैं, अरे भई, आप देते हैं, आपका पैसा नहीं खरच कर आते, कुछ नहीं कर आते, सूर्य को अरक तो देना शुरू करन एक दफे मनुष्य और कोवे में जगड़ा हो गया कोवे ने काँ कि मैं एक चीज में तुम से जादा शक्तिशालिय हो तुम सुर्य अदे होने के पहले नहीं उठते हों मैं उठता हूं तो सुर्योद है कि पुर्स्नानादी कर्म करते भरत जी करते कि मेरी बुद्धी, मेरा मन का ही दुर्गामी न हो जाए इसलिए मैं सुर्य नारान आपके तेजो मैं चिंतन का सुरूका करता हूं अधिकतर पाप शरीर से नहीं मन से होता है कहां से होता है तो उजा तो करते थे लेकिन मानस चिंतन बहुत करते थे मानस चिंतन से जितनी जल्दी भगवान अपने भीतर आते हैं उतनी बहुत बहुत बाहरी क्रिया से नहीं आते हैं हम लोग क्या करते हैं बाहर से करते हैं ओम नमना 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 नम Shri Krishna एक लोड़ाए कि प्रिज्द का मानस में चिंतन अबराए, Shri Krishna का चित्र उबराए, Shri Krishna के दर्शन हो भीतर, वो मानस चिंतन, मानसी सेवा, शारिरिक सेवा से उपर बताई गई हैं, मांसी सेवा, कई लोग ऐसे हैं कि जिनके घर में कुछ नहीं होता है, वो भी मांसी सेवा करते है एक बार एक कंजूस बनिया था कंजूस था तो उसको कहा कि देखो भाई, तो गुसाई जी कि अवा सद्दूरु के पास गया, बोले देखो भाई, मेर को है ना सेवा तो करनी है, पर मेरा खर्च नहां हुआ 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 की कलपना, भगवान के चित्र की कलपना, फूल की कलपना, माला की कलपना, सब कलपना करते जाना, ओ, इसमें करशनी होगा, बोले, कुछ नहीं सोचना है तुमको, उसने का, तुमको कौन सा भगवान का रूप प्री है, बोले, देखे, रूप तो मेर को, मैं भगवान के क्रि उठाओ, फिर आकर के मानस में देखना, जमना जलमा के सरगोडी, स्नान कराऊ शामला, तो अपने अंदर से अंदर की स्नान करा रहे हो, हाद के हाते अंगो चोडी, लाध लडाऊ शा, यह तो बहुत अच्छी बात, मुझे कुछ भी नहीं करना, कुछ भी नहीं बस तुम यह करना, जागो बंसी वाले, मैं तुमारे दर पे आगया, यह सब भीतर भीतर तुम करना, फिर जब हलके हाते पहुँच लेना, फिर उनको अत्र लगाना, अत्र काय को लाऊंगा? नहीं अत्र, अंदर सोच के, अंदर सोच के, इत्र लगाना, इत्र लगाना, हलके हाते अंग लाड़ लडाव शामर वस्त्रे अंगोल उचीना कॉपड़ा भी नहीं लाना पड़ेगा ऐसे पॉष्टिया फिर उसके बाद कपड़े पहना देना मुखड़ा देना फिर सब चीज कर देना तो बले फिर विराज देना फिर क्या बले फिर उनको भूगतो लगाएगा देख दूद लाना सब लाना फिर उनको उसमें दूद में मिस्री घूलना माखन निकालना माखन मिस्री का लाला को बहुत पसंद है माखन मिस्री का भोग लगाना है उसने का ये ठीक है चल जागा ये कर सकता हूं तो वो रोज करने लगा फिर गुसाई जी पूचे हफते के एक देन कितने समय होगे, चेह मेने आठ मेने उसको लगन लग गई जैसे हम को रठ जाता ए ना, हम कैसे पार्ट करते है कि आपकि निस थे उन् में दिदार पर लागना कि अटुी थे ख़ग का समय को अर शबड़ यह टो हमस्पदों का थोडिये करते हैं हमारा अनुमान चाली साह हो गया है तीन मिनिट पे तीन मिनिट में, दो मिनिट में, वैसे ही वो भी अपना करता था, लेकिन कभी-कभी सोचता था, बैठे-बैठे, इती जल्दी-जल्दी करने में, मेरा जो सोच रहा हूं, वो कई शक्र दूद तो जाना ना लग जा है, उसको ऐसा लगता, तो आपना बैठा-बैठा सोचा, एक दिन उसको लगदा, कि लुद में भोग लगा रहा था, और उसको लगनी लग गय थी, तो जो सोचता था कि लुद पी रहे हैं, बैगवान ये ये कर रहे है, और ईसको लगदे है, वापने ज़दा, तु आपना तो एक पैसा तका लगा किला नहीं, भaई बढ़ानी ब तो उसमें से शक्क्र लेने लग गया तो भगवान ने तुरंथ हाथ पकड़ लिया वो ले आरे मानस में भी शक्क्र नहीं दे सकता है क्या तेरी कौन से पाब तेरा कौन सी शक्क्र लग रही है हाथ पकड़ लिया तनमयता के कारण सारी वस्तनों से प्रतक्ष दीखती थी, मन में कलपना करते करते चीनी निकालने लग गया, बारह वर्षों तक मांसी सेवा की थी, भगवान को प्रकट होने की इच्छा हुई, उन्होंने बनी एक हाथ पकड़ के कहा, अरे तुने एक पैसे का खर्च नहीं क क्योंकि जित्ती भी उप्योग की वस्तों थी, वो सब राजा में छोड़ के आये थे, कमर तक जल में खड़े होके भगवान की प्रार्तना करते थे, रोज वहां से काफी अपने श्लोक आर्चन करते थे, एक दिन वहीं जल पे, एक शावक को नदी में जली में, शावक मतल ब्रिग का बच्चे को माँ पे देखा, यह आप सब को पता है, उसमें उन्होंने उस बच्चे को स्रीहरी का दर्शन किया, यह सोचने लगे इसकी माता की मृत्य हो गई, और देखो परहितसरी से धर्म नहीं भाई, परपीडा समने अधमाई, तो सोचे उसका दुख दूर करना चाहिए, एक छोटी सी उनकी यह रही कि इसको मैं बचा लेता हूँ, पर बचाने की दृष्टी तो बहुत अच्छी थी, लेकिन उसकी लालन पालन करने लगे, रक्षा करने लगे, अरे मेरे सिवाय तो बच्चा किसी को पहचानता नहीं है, अब कहां जाएगा, यह तो मेरा ही धरम है, मेरा ही करतव है, मैं ही इसका पिता हूँ क्योंकि इसकी मा तो मर गई है, जीव मानता है कि मैं ही दूसरों की रक्षा करता हूँ, मेरी दो तीन दिन में अभी, दो दिन में भागवद शूरू होने के बाद, एक दो जनों से बहुत मेरे प्रीय लोगों स बात हुई, मैंने का आजाओ ना, पांच दिन की एक दफ़े भागवत चल रही, अच्छा है भगवान मेरे को अच्छा लगेगा आप आजाए जरूर आती पर मेरे बिना बच्चे रहते नहीं, मैं ही इसका रक्षक हूँ, मैं ही इसका पालक हूँ, यह हर जिवात्मा को एक जूटा आश्वाशन दे कर रखता है, अरे भगवाई रक्षा तो करता धरता प्रभू है पालक और संकारक स्री हरी है यह दि परमेश्वर की कृपा हो जाए तो अनात और वनवासी हो तो भे वह जिवित रहता है अरे इसके अंदर एक कहानी सुना दूँ क्या बहुत कहानिया आजाती है मेरे को बीच बीच में कहां भरत जी चरेगे जड़ भरत जी का ज्यान तो थोड़ा सा मिले गाई एक बाल एक राजा के सेट के दो लड़किया जुड़वाँ पैदा हुए और उड़वाँ लड़किया एक दम वो लड़किया जो मा थी वो अनाठ गरीवनी मतलब नइ पेट पे फुटपाथ पड़ी हुई पेट पे पेट पे डेवे तो रोटी खावे उसके दो जुड़वाँ लड़किया पैदा हुई और उसी समय यमद्राज ने कहा कि इस मा का गुविंदा नमो नम है इनने लेकर आजाओ लेने गया उसको दया आई उससे कहा इतनी चोटी चोटी बच्चियां दूद पीती बच्चियां दूद पीने वाली है और उसको ले जाओ इसका पालन कौन करेगा इनकी मा नहीं इनका कोई नहीं कौन पालन करेगा तो यम्दूत ने जाके कहा कि मैं तो नहीं ला सकता इतनी यम्राज ने कहा तुमने विधाता के प्रारभ्द के जो विधाता काम है उसमें अडंगा लगा इसलिए तुम तो मनुश्योनी में जाओ जब तक तीन तुम्हारे चीजें तुम्हारे समझ में नहीं आए जब तक को भीज करके उसके माता का स्वर्गवास हो गया, दोनों छोटी बच्चियां बिलक रही है, वो देवदूत हसा, जब तीन आश्चर ये जनक घटना पे तुम हस लोगे, तब तुम वापिस यहां आ सको गया, उसने रूप लेकर के एक जूते बनाने वाले सेट के यहां पे नौकरी करी, और वहां नौकरी करके और वहां पे करने लग गया, तस वर्ष बीते, उस देश के राजा का ऐसा था कि ऐसे तो चपल बनाते थे, लेकिन किसी की डैथ होती थी तो जूते बनाने पड़ते थे, तो एक दिन उस जो यमदूत बनके गया था, उसने रात को उसक की फ celebris से जूते बना दी, अब सभेर' उनका मालीक उसा हो, भुझे तुमको इसके रखा है जूते कब बनते हैं, जूते तो जब राजा मरता है, तब मरता है तुमने जूते कैसे बना दी ये राजा के लिए? थोड़ी देर के बास समचाराएं कि राजा का स्वर्गवास ह उसने उसी से मैं शावासी दी कि वाँ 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 तुमने एक ता अच्छा काम किया तब पहली बार वो दूत हसा कि देखो हमने सोचा कि यह नहीं होगा पर यह हो के रहा और किता उसका ठीक पालन हो दूसरी बार जब उस सेट का बच्चा पढ़ने गया था पढ़कर के वापिस लौट रहा था तो उसने सारी तैयारी ऐसे कर दी बहुत तुम क्या कर रहे हो तुम्हें समझ नहीं आ रही मेरे बच्चा आने वाला है तुम सारी तैयारी ऐसे उदास रूप की कर रहे हो वो बच्चा माँ से है और वो वही रस्ते में गोविंदाय नमोनमा हो गया विदाता के बलको तुम बहाँ जाम नहीं सकते हो उसके बाद दुबारा हसा कि अरे तुम सोच रही हो कि मैं मालिक बैटा हूं मेरे बच्चे को कौन ले जाएगा लेकिन विदाता ने वहाँ पर उसकी मृत्यों लिक्की हुई थी और मैंने तुमें इसलिए तैयारी कर ली थी तब उसको दुख हुआ लेकिन वो कुछ नहीं बोला क्योंकि अभी तीसरी हैसी बाकी थी कुछ सालों के बाद एक राजा के उस राजा के बेटे की शादी होने वाली थी उस बेटे के लिए उस राजा की रानी ने एक लड़की को लेके आया और एक सेथ की सिठानी भी एक लड़की को लेके आई जो 16, 16, 17, 17 वरस की थी उन दोनों को लेकर के आई और उनसे कहा कि इनके जूतियां बनाईए अब जोर से वो दूत हंसा कि ये दोनों वही लड़कियां हैं जो कि मैंने फुटपात पर देखी थी जो तडपते हुए थी वो दोनों लड़कियां एक राजा के यहां और एक इतने धनी सेट के यहां ये तो कमाल की बात हो गई हुआ ये था जोर से हसा उसके ये जाने का समय आ गया कि विधाता का किया हुआ कर्म मैं अपनी टांग नहीं आणानी चाहिए हमें पता नहीं होता कि क्या चीज किसके लिए हम आसकती कर लेते हैं हुआ ये था कि जो ही उसकी माता का देहा बसान हुआ, जो ही उसके उपर एक सिठानी रहती थी, उसी बंगले में उस सिठानी के कोई बच्चा नहीं था, लोगों ने लाके कहां कि ये दोनों अनाथ लड़कियां हैं नीचे पड़ी हुई हैं, इनके कुछ के लिए रुपया दे दीजे, उनने कहां, उनका कोई नहीं है, कोई नहीं है, तो बोले घर में रख दो, और उन दोनों लड़कियों का लालन-पालन उस धन्वंती सिठानी ने किया, और वो धन्यानी ने करिया, और वो राज-कुमारी बन कर एक लड़की इसनी सुनदर थी कि राजा का लड़के का उस मन आ गया और उसने उसके साथ शादी करने का तैग किया और दूसरी लड़की को किसी सेट के लड़के से शादी करने के लिए वो उनकी मा जो कि उनकी सच्ची मा नहीं थी वो उन दोनों के लिए जूतियां बनाने आई थी बोले देखो विधाता की तकदीर का पता नहीं रहता, हम सोचते हैं कि हमी सब कुछ करने वाले हैं वैसे ही राजा अभरत को ये लगा कि अब ये इमरिक शावक का कोई करने वाला नही है उनका पूजा पाथ ही रह गया धरा का धरा और उनका सारा चिंतन शीमे लगी अपने बच्चों का लालन पालन नहीं क्या इतना उसको लालन पालन करते थे संसार को छोड़ कर कहा जाएंगे भाई जा जाते हैं वही संसार बसा लेते हैं कई लोग सन्यासियों को मैंने देखा एक दो को मैं मिली भी हो तonia अभार लोग अनब रिंदावान में अपना आश्रम बनाते हैं आश्रम बनाके वो सारे दिन उसकी चेक कट आने लगते हैं कि कमरा बन वाना है लोग कोन नहीं के बारी है हमारी शिश्याने वाले अरे कहा वहां जा के संसार पसा लिया और एक दिन वो जोई चौकणी मार के मिरिक शावक चला गया और उनको लगा कि कहा चला गया कोई उसे खा लेगा भरग जी को पकड़ने के लिए काल आया नहीं प्रतीक्षते मृत्यू कृतम अस्यनवा कृतम काल सदा सरवधान सावधान रहता है और भरग जी को पक्ड़ने के लिए काम आया और अंता काल में भरग जी के चिंतन में मिर्ग शावक था उसलिए अंता समय में जो मती, सुगती उनके बाद मिरग के रूप में भरगजी का जनम उआ लेकिन इतनी सेवा करने से उन्हें इपने अमरिग के जनम में रिक्षों के सुखे पत्ते खाके कि किसी तरह इस योनी से मुझे चुटकारा मिल जाए फिर भरत जी ने मृरिक दे का भी त्याग किया और ब्रामन के घर्म जन्म लिया पवित्र ब्रामन के घर भरत जी का जन्म हुआ बाल्या वस्ता में उन्हें भक्ति का रंग लग गया, लेकिन उन्हें हमेशा याद था क्या याद था? कि किसी से भी अगर मैं जरासी भी आ सकती कर लूँगा, तो संग का रंग चड़ जाएगा वो किसी से भी बात नहीं करते साधारन व्यक्ति वास्ता के अधीन होकर संसार में आता है लेकिन जो विशेश भक्ति होते हैं वो उनको कोई चीज आकर्षित नहीं करता संसार की विपरीत मान्यता के कारण संसार एक लोगों ने उने जड़ भरत जी का नाम दिया जड़ भरत जी का नाम सुनके लगता है न कैसा है गुरु जी से थोड़ा सा कहूंगी जड़ भरत जी के बारे में बोलने का जब आएगा जब राजा रोगन का लेकिन मेरे को जड़ भरत जी का रूप ये बड़ा लगता है कि वो किसी से बोलते नहीं, अती बोलने से स्ने उत्पन होता है, पहला शाब हर इंद्रियों को कैसे वापरते थे ये देखिए, बोलना जादा नहीं, बोलने से भी संसार अंदर जाता है, देखने से भी संसार अंदर जाता है, जब दृष्टी जिसको कितना अच्छा है, कितना खुराब है, देखने से भी अंदर जाता है, एक आँख से देखा जाता है, तो दो आँख से दिखीस्ता है, दो आख देखने के लिए, दो कान सुनने के लिए, लेकिन जीब एक दो काम करने के लिए, बोलने के लिए और खाने के लिए, लेकिन हम जादा क्या काम में लेते हैं जीब को, सच्ची, बोट डबल, जड़ भरत हर तरफ से मन पर अंकुष रखते थे जिवा पर अंकुष रखते थे आँखों पर अंकुष रखते थे और कान में अपने ही द्वारा ध्यान और मगन होकर करके अपने कानों से अपने ही जब को किया करते थे अपने मन को दूसरा कोई अंकुष नहीं दे सकता हमें खुद को देना पड़ेगा जर भरज्जी भगवान के स्वरन में लीन रहते थे माता पिता ने शरीर का त्याक किया जर भरज्जी पागल की तरह घूमने लगे उन्होंने बताया कि भोजन किस प्रकार किया जाये, चला किस प्रकार जाये सड़े वें उड़त खाने के लिए देते थे उनके भाई औभावी उन वस्तो गमृत व्ल्लमान लेकर ले लेते थे कि सभी में परमात्मा है किस प्रकार चला जाए किसी जीव की हिंसा न हो जाए ऐसा सोच कर रास्ता देख कर चलते थे धर्ती पर द्रिष्टी देखते वे चलते थे हर्दम सोचें कि मुझे किसी का पाप न हो जाए एक दिन भाई ने खेत की देखभाल के लिए भावी इतनी गुस्सा हुई कि ऐसा है उसको वहाँ खेत में भेज दिया खाने वाला राम खिलाने वाला राम तो रोकने वाले का क्या काम खाने वाला राम खिलाने वाला राम तो रोकने वाले का क्या काम जगत ये देख करके उसको वहीं से बिदा कर दिया जगत एक भील राजा नहीं संतान थे उन्होंने नौती मांगी कि आज भतरकाली के बली चढ़ाऊंगा तो जिसको बली चढ़ाने के लिए ले के जाए जडबर जी को खेत में देखा महाँ से उठा कि उन्हें बली चढ़ाने के लिए ले गए माता जी को बलीदान तो दो लेकिन जीव का नहीं बलीदान तो देने लगे बली राजा के लिए जो ही संत की परिक्षा उनके मनोवृत्ती पर आधार रखती है उनको वहाँ पर जो ही ले जागर के उनको देने लग गए जो ही उनको बलीदान देने के लिए लगे माता जी का रिदय बराया कि उनके हिंसा देखी न गई और भद्रकाली मूर्ती तोड़कर टकट हुई और राजा की तलवार से उसी का मस्तकाद दिया तहां कि मस्तकाद दियेंद बना कर खेलने लेगे बोलो जड़भरत महराज कीज़ए किसी संतुष, किसी समय सिंदु देश में जो भक्त सोचता है कि मेरे को कुछ नहीं करना है उसका सब कार्य भगवान करते हैं ये बास सत्य है जड़भरत जी इस तरीके से विचरन करते थे जैसे कि उनको कोई सुख और दुख लगता ही नहीं था वहाँ गए तो ऐसे, वहाँ गए तो ऐसे कोई खीर दे दे तो खाले कोई मट्टी दे दे तो खाले किसी चीज में ये परमहंस की अवस्ता होती है और ये परमहंस फकीर की अवस्ता होती है मोज फकीरां दे वह वहरे मोज फकीरां दे वह वहरे कदे तो खाना चना चबेना कदे तो चाहे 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 चना चबेना